This channel does not promote or encourage any illegal activities. All contents provided by this channel is meant for educational purpose only.
एक बार तो मैं अभी श्योर कर देता हूँ कि जो बंदा ये वीडियो लास्ट तक नहीं देखे वो ये Free RDP नहीं बना पाएगा। फिर वो बंदा बेशक आकर हमारे कमेंट सेक्शन में जो मर्जी नेगेटिव कमेंट करे, मुझे उसकी कोई परवाह नहीं। अब यहाँ से इसकी इंटरनेट स्पीड को चेक करते हैं। और राइट, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो कि फ्री की RDP के अंदर हमें इतना तगड़ा इंटरनेट देखने को मिल रहा है। अभी ये पाँच सौ एमबी दिखा रहा है, लेकिन ये वन जीबी तक की आपको इंटरनेट स्पीड प्रोवाइड करता ही करता है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर हंड्रेड एमबी को डाउनलोड करके देखते हैं कि हंड्रेड एमबी इस RDP के अंदर कितनी देर में डाउनलोड होता है। तो यहाँ से सिंपल सेव फाइल पर क्लिक करेंगे और भाई साहब ये तो पलक झपकाते हो भी गया। भाई वन हंड्रेड एमबी का तो पता ही नहीं लगा, एक सेकंड के अंदर ये डाउनलोड हो गया। खैर यहाँ पर हम वन जीबी को देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम, how to create free RDP in 2024 without credit and debit card and how to get VPS RDP for free. कल मैंने अपने चैनल की कम्युनिटी पोस्ट में एक पोस्ट लगाई थी जिसमें मैंने आप लोगों से पूछा था कि अगला कंटेंट किस टॉपिक पर हो, तो 90% लोगों की यही कमेंट थे कि भाई हमें Free RDP क्रिएट करना सिखाएं, मतलब एक ऐसी RDP क्रिएट करना सिखाएं जो हम इजीली क्रिएट कर सकें, इंस्टेंट हमें उसके अंदर अप्रूवल मिले और हम इंस्टेंट क्रिएट करके उसको यूज कर सकें, और ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट हो, without credit card and debit card के हो। तो जब आप लोग इतना कहेंगे तो भाई तो वीडियो लेकर आएगा। तो मैं लेकर आ चुका हूँ आज एक जबरदस्ती Free RDP जिसको आप लाइफ टाइम के लिए इजीली यूज कर सकोगे। एक बार तो मैं अभी श्योर कर देता हूँ कि जो बंदा ये वीडियो लास्ट तक नहीं देखे वो ये Free RDP नहीं बना पाएगा। फिर वो बंदा बेशक आकर हमारे कमेंट सेक्शन में जो मर्जी नेगेटिव कमेंट करे, मुझे उसकी कोई परवाह नहीं। लेकिन जो मेरे रियल व्यूवर्स हैं उनको मैं कहना चाहता हूँ कि एक बार इस वीडियो को कंप्लीट देख लो, मैं आपको इस चीज की गारंटी देता हूँ ये फास्टेस्ट RDP होगी, इंटरनेट इसके अंदर आउट क्लास होगा, उसकी स्पीड बहुत तेज होगी। उसके अलावा आप कोई सा भी इसके अंदर टास्क इजीली कर सकोगे। अगर आप लोगों की RDP सक्सेसफुली बन जाए तो आपने आकर हमारी इस वीडियो को जरूर लाइक भी करना है और नीचे एक अच्छा सा कमेंट भी करना है, ताकि जो नेगेटिव कमेंट करते हैं, जो पूरा मेथड देखते नहीं है और जस्ट नेगेटिव कमेंट कर देते हैं, उनको पता लग सके। अब टाइम नहीं वेस्ट करते, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ऑलराइट, सबसे पहले आपको RDP बनाने के लिए एक नोटपैड की जरूरत होगी। उस नोटपैड के अंदर एक फाइल है जो कि ये वाली है, आपको मैं दिखा देता हूँ। ये भी इसी के कुछ वर्ड हैं, ये एक फाइल है, इसको आपने डाउनलोड करना है। अब डाउनलोड आपने कहाँ से करना है, हमारी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा हमारे फेसबुक पेज का लिंक। आपने उस लिंक पर क्लिक करना है और आप आ जाओगे हमारे learn easy way Facebook page पर। ठीक है, जैसे आप यहाँ पर आ जाओगे आपने थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी RDP फाइल डाउनलोड हेयर। ठीक है, आपने यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे आपके सामने गूगल ड्राइव की एक फाइल ओपन हो जाएगी। यहाँ पर आपने क्या करना है, इसको डाउनलोड कर लेना है। जैसे आप इसको डाउनलोड कर लोगे तो आपके सामने इस तरह कुछ ओपन हो जाएगा। इसको आपने अपने साइड पर रख लेना है। उसके बाद आपने जो अगला काम करना है वो करना है किसी ब्राउजर के अंदर जाकर आपने गूगल को ओपन कर लेना है। एक बात ध्यान रहे कि जिस भी ब्राउजर के अंदर आप ये RDP बनाने लगे हो उसके अंदर आपका ये गूगल का अकाउंट लॉगिन होना लाजमी है। ठीक है, ये लाजमी से आपका लॉगिन होना चाहिए, अदरवाइज ये आपकी RDP नहीं बनेगी। तो ये आपने ऐसा ब्राउजर ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर आपने लिखना है गूगल क्लाउड शेल। उसके बाद आपने सिंपल सर्च पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर सर्च करोगे तो आपके सामने ये जो सी वेबसाइट है आपने इसको ओपन कर लेना अपने न्यू टैब के अंदर। जैसे आप यहाँ पर न्यू टैब ओपन करोगे तो कुछ इस तरह का आपके सामने इंटरफेस शो होगा। तो आपने क्या करना है, यहाँ पर देखें आपकी जीमेल की आईडी नजर आ रही होगी, उसके साथ आपको यहाँ पर कंसोल का ऑप्शन मिलेगा। सिंपल आपने इस पर क्लिक कर देना। बस जैसे जैसे मैं करता जा रहा हूँ सेम टू सेम आपने वैसे करते रहना है। अगर आप वीडियो स्किप करके देखोगे तो कोई सा भी पार्ट मिस हो जाएगा और आपकी RDP नहीं बनेगी। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर देखिए पॉपअप सा ओपन हो रहा है, इसको ओपन हो लेने देंगे। आपने क्या करना है, यहाँ पर आपने इनकी टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट कर लेना है, यहाँ पर चेक कर देना है और सेकंड वाले को भी चेक करके यहाँ पर एग्री एंड कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर ये कर दोगे उसके बाद यहाँ नीचे देख लें कुछ भी नहीं है। अब आपने क्या करना है, यहाँ पर यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा एक्टिवेट क्लाउड शेल। आपने सिंपल एक बार इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर देखिएगा आपके सामने एक प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो जाएगी। ये देखें आपके सामने देखें ये प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो चुकी है। अब यहाँ पर आपने सिंपल क्या करना है, कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर जो आपकी RDP का प्रोसेस जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर चंद सेकंड आपको वेट करना है। और राइट वाले को यहाँ पर हमारा जो प्रोसेस है वो कंप्लीट हो चुका है। अब आप यहाँ पर नीचे देखें तो यहाँ पर इसने मेरे जो ब्राउजर के अंदर जो मेरा जीमेल लॉगिन था उसको ऑटोमेटिकली यहाँ पर डिटेक्ट कर लिया, ठीक है। अब आपने क्या करना है, यहाँ पर आपने एक फाइल का यहाँ पर कॉपी एंड पेस्ट करनी है। वो फाइल कहाँ होगी, जो आपने अभी RDP फाइल डाउनलोड की है, ठीक है। यहाँ से आपने आगे इस पूरी लाइन को कॉपी करना है। पूरी लाइन को कॉपी करने के बाद सिंपल यहाँ पर अपने कीबोर्ड की मदद से कंट्रोल we कर देना है। कंट्रोल we करने के बाद सिंपल आपने एक बार एंटर पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपके सामने देखिए प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो जाएगी। आपने परेशान नहीं होना, मैं आपको कंप्लीट तरीका बताऊंगा, बस आपने इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना है। फिर कह रहा हूँ, जब आप इस RDP को सक्सेसफुली बना लें तो प्लीज इस वीडियो को लाइक भी करें और जाकर एक अच्छा सा कॉमेंट भी कर दें ताकि हर आने वाले बंदे को पता लग सके कि मेथड वर्किंग है। ओके, यहाँ पर देखें जब ये सब कुछ हो जाए तो आपने क्या करना है, यहाँ पर आने के बाद वेब रिव्यू पर क्लिक कर देना है, ठीक है। आप जैसे क्लिक करोगे प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो तब भी आप ये क्लिक कर सकते हो, ठीक है। वेब रिव्यू पर आपने क्लिक करना है। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पर आपको सेकंड नंबर पर लिखा नजर आएगा चेंज पोर्ट, आपने इस पर एक बार क्लिक कर देना है। अब आपको ये कह रहा है कि यहाँ पर पोर्ट नंबर ऐड करें। अब पोर्ट नंबर आपको कहाँ से मिलेगा, आपने फिर दोबारा से आ जाना है अपने नोटपैड पर और यहाँ पर आपको ये जो से वर्ड नजर आ रहे हैं ना फोर डिजिट सिक्स जीरो सेवन जीरो, ये आपका पोर्ट नंबर होगा। आपने क्या करना है, यहाँ पर सिंपली कॉपी एंड पेस्ट कर देना इसको। सिक्स जीरो सेवन जीरो लिखने के बाद आपका भी ये सेम ही होगा, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, चेंज एंड प्रीव्यू पर क्लिक कर देना है। अभी एक नवा विंडो ओपन हो जाएगा। अब ऑलमोस्ट हमारी जो RDP है वो सक्सेसफुली क्रिएट हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए आपके सामने लोडिंग हो रही है। अब हमें चंद सेकंड के लिए यहाँ पर वेट करना है, खुद ब खुद यहाँ पर हमारे सामने हमारी जो RDP का इंटरफेस है वो शो हो जाएगा। तब तक के लिए हम यहाँ पर वेट कर लेते हैं। ओके जी, हमारी जो RDP है वो सक्सेसफुली ओपन हो चुकी है। अब आप कहोगे भाई ये कैसी स्क्रीन आ गई है, परेशान ना हो भाई, ये RDP ही है, बस आपने वहां पर कुछ भी नहीं छेड़ना। आप जब ये नवा विंडो ओपन होगा तो आपने बस वेट करना है, खुद ब खुद आपके सामने ये वाला इंटरफेस आ जाएगा। जब आपके सामने ये वाला इंटरफेस आ जाए उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पर आपको एक छोटा सा एरो मिल रहा है देखने को, आपने इस पर क्लिक करना है और यहाँ से आने के बाद आपने इसको फुल स्क्रीन पर शिफ्ट कर देना है, ठीक है। जैसे आप इसको कर लें उसके बाद इसको आप एरो पर क्लिक करके इसको साइड पर कर दीजिएगा। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने करना है इसके अंदर ब्राउजर को ओपन। अब ब्राउजर कहाँ से ओपन होगा, यहाँ पर आपको एक छोटा सा एरो मिल रहा है, आपने इस पर आकर एक बार क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सेकंड नंबर पर ऑप्शन मिलेगा इंटरनेट का, ठीक है। जैसे आप इंटरनेट पर आओगे तो यहाँ पर आपके सामने एक छोटा सा पॉपअप ओपन होगा। यहाँ पर देखें ऊपर फायरफॉक्स वेब ब्राउजर है, उसके बाद क्रोम ब्राउजर है और नीचे क्रोम ब्राउजर साउंड है और नीचे भी ये सर्वर है कोई। तो यहाँ पर जो आपका क्रोम ब्राउजर है वो तो यहाँ पर आप नहीं यूज कर पाओगे, लेकिन आप फायरफॉक्स वेब ब्राउजर इसके अंदर सक्सेसफुली जितनी देर चाहे उतनी देर तक आप इजीली यूज कर पाओगे। तो यहाँ पर मैंने इसको ओपन कर लिया। सबसे पहले आपने क्या करना है, इसको यहाँ पर हम न्यू टैब ओपन कर लेते हैं, पुराने वालों को बंद कर देंगे। भाई यकीन करें ये काफी अच्छी RDP है और ये काफी अच्छा रिस्पॉन्स करती है, यानी कि जैसे आप क्लिक करते हो तो आपको तकरीबन ये फौरन ही रिस्पॉन्स करती है। अक्सर Free RDP के अंदर ऐसा होता है कि वो काफी ज्यादा लैग करती है। अब सबसे पहले हम अपना आईपी एड्रेस चेक कर लेते हैं। सबसे पहले गूगल में चलते हैं। गूगल में आने के बाद आपने सर्च करना है माई आईपी एड्रेस लोकेशन। उसके बाद आपने क्या करना है, सिंपल is that यहाँ से आपने इस फर्स्ट वेबसाइट को ओपन कर लेना है न्यू टैब के अंदर। यहाँ से हम इसको न्यू टैब में ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि हमें इस RDP के अंदर कौन सी कंट्री की लोकेशन देखने को मिलती है। तो सिंपल हम यहाँ पर चलते हैं वेबसाइट के अंदर। यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पर हमें जो सिटी मिली है वो सिंगापुर की है, रीजन जो है वो भी सिंगापुर है, उसके अलावा जो हमारी कंट्री है वो भी सिंगापुर है। मतलब कि ये RDP हमें सिंगापुर का सर्वर प्रोवाइड करेगी, ठीक है, जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। उसके बाद आपने क्या करना है, इसमें इंटरनेट स्पीड को चेक कर लेते हैं कि इंटरनेट स्पीड इसके अंदर कितनी है। यहाँ से इसको क्लोज कर देते हैं और यहाँ पर आने के बाद मैं इसको बैक कर देता हूँ और यहाँ पर गूगल में हम सर्च करते हैं स्पीड टेस्ट। स्पीड टेस्ट लिखने के बाद इसको सर्च करते हैं और यहाँ पर इंटरनेट स्पीड के लिए हम इस ओखला की फर्स्ट वेबसाइट को ओपन कर लेते हैं। यहाँ से इसको न्यू टैब में ओपन करेंगे। अच्छा, ये रात का टाइम है इसलिए थोड़ी सी मुझे स्लो लगी है, बाकी मैंने तकरीबन दिन के दो बजे से इसको स्टार्ट किया था और शाम चार पाँच बजे तक मैंने इसको यूज किया। उस टाइम ये बहुत ज्यादा स्मूथ चल रही थी, कोई भी इसके अंदर हल्का फुल्का सा भी लैग नहीं था। ये शाम का वक्त है शायद इसलिए इसके यूजर बढ़ गए होंगे, इसलिए थोड़ा सा मुझे लैग देखने को मिल रहा है, बट ये यूज के लिए इनफ है। अब यहाँ से इसकी इंटरनेट स्पीड को चेक करते हैं। ऑलराइट, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो कि फ्री की RDP के अंदर हमें इतना तगड़ा इंटरनेट देखने को मिल रहा है। अभी ये 500 MB दिखा रहा है, लेकिन ये 1 GB तक की आपको इंटरनेट स्पीड प्रोवाइड करता ही करता है। अब यहाँ पर देखिए अपलोडिंग स्पीड में आपको पता लग जाएगा कि कितनी स्पीड एक्चुअल आपको मिल रही है, ठीक है। तो ये तकरीबन 1 GB की ऑलमोस्ट ये आपको इंटरनेट स्पीड प्रोवाइड करता ही करता है, ठीक है। तो यहाँ पर अभी ये पाँच छः सौ और अपलोडिंग में तकरीबन 700 तक की स्पीड दिखा रहा है, लेकिन ये 1 GB तक आपको इजीली प्रोवाइड कर देता है। भाई देखें ये फ्री की RDP है, इसके अंदर इतना मिल रहा है ना, तो ये इनफ है। यहाँ से अपनी स्पीड टेस्ट को बंद कर देते हैं। अब आपको एक्चुअल डाउनलोडिंग स्पीड चेक करवा देता हूँ इस RDP की कि एक्चुअल डाउनलोडिंग के अंदर कितनी स्पीड आएगी। इसमें गूगल में आने के बाद यहाँ पर लिखते हैं हम फाइल डाउनलोड टेस्ट और यहाँ से इसको सर्च कर लेते हैं और यहाँ से हम इसको थोड़ा सा पकड़ के स्क्रॉल डाउन करते हैं और इस वाली वेबसाइट को हम न्यू टैब के अंदर ऑन कर लेते हैं ताकि हमें पता लग सके कि एक्चुअल डाउनलोडिंग स्पीड कितनी है। ये तो स्पीड टेस्ट थी ना, बट डाउनलोडिंग स्पीड का पता करते हैं कि इस RDP के अंदर हमें एक्चुअल डाउनलोडिंग स्पीड कितनी मिलेगी। यहाँ से इसको न्यू टैब के अंदर हम ओपन कर लेते हैं। वेबसाइट में आने के बाद आपने क्या करना है, सिंपल is that यहाँ पर आपको तीन फाइल मिलेगी देखने को। यहाँ पर हंड्रेड MB है, उसके बाद वन GB है उसके बाद टेन जी बी है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ पर हंड्रेड एम बी को डाउनलोड करके देखते हैं कि हंड्रेड एम बी इस RDP के अंदर कितनी देर में डाउनलोड होता है। तो यहाँ से सिंपल सेव फाइल पर क्लिक करेंगे और भाई साहब ये तो पलक झपकाते हो भी गया। भाई वन हंड्रेड एम बी का तो पता ही नहीं लगा, एक सेकंड के अंदर ये डाउनलोड हो गया। खैर यहाँ पर हम वन जी बी को देखते हैं, क्योंकि भाई वन वन हंड्रेड एम बी का तो पता ही नहीं लगा, तो वन जी बी का चेक करते हैं कि वन जी बी फाइल कितनी देर के अंदर डाउनलोड कर पाएगा ये RDP. तो यहाँ से सेव फाइल पर क्लिक करते हैं और यहाँ से हम चलते हैं डाउनलोडिंग में। ओ भाई साहब, ओ भाई साहब दो सौ ढाई सौ एम बी हो भी गई है। यहाँ पर इसको सी आर डाउनलोड पर क्लिक करते हैं। लिटरली अभी तकरीबन बीस सेकंड भी नहीं हुए हैं और यहाँ से तकरीबन हाफ जी बी होने वाली है फाइल डाउनलोड। इतना फास्ट आपको इंटरनेट देखने को मिल रहा है। देखें तकरीबन बीस से तीस सेकंड के अंदर पाँच सौ एम बी यहाँ पर हो भी चुके हैं और तकरीबन भाई चालीस सेकंड के अंदर वन जीबी की फाइल इस Free RDP के अंदर आप डाउनलोड कर पाओगे, ठीक है। तो ये इतनी तगड़ी RDP है, इसके अंदर आप कोई भी अपना टास्क इजीली कर सकोगे, ठीक है। यहाँ से इसको बंद कर देते हैं। उसके बाद आप इसके अंदर यूट्यूब चलाएं, फेसबुक चलाएं, जो आप करना चाहें वो इजीली इस RDP के अंदर कर सकते हो। और फिर जब आपका काम वगैरह कंप्लीट हो जाए, यहाँ से आप इसको एरो पे क्लिक करो और अपने इस ब्राउजर को सबसे पहले ब्राउजर को ऑफ करें। ब्राउजर को ऑफ करने के बाद यहाँ पर आपने फिर दोबारा से एरो पर क्लिक करना है और यहाँ से आपने फुल स्क्रीन को खत्म कर देना, ठीक है। अब आप देखें इस RDP को आप चलाते रहें, बेशक ये बंद नहीं होगी अनटिल जब तक आप इसको खुद बंद ना करें, ठीक है। आपने या तो इसको बंद कर दिया, ये जो आपका चल रहा है यहाँ पर क्लाउड शेल का, इसको अगर आप बंद करोगे हो सकता है तब भी ये बंद हो जाए, अदरवाइज यहाँ से आप इसको बंद करोगे तो ये बंद हो ही जाएगी। फिर अगर आप इसको यहाँ से ओपन करना चाहो तो वेब प्रीव्यू पर अगेन आप क्लिक करो और ये देखें पोर्ट ऑलरेडी हमारा वही लगा हुआ है सिक्सटी सेवेंटी, तो इस पर क्लिक करते हैं, आपके सामने अगेन वो RDP ओपन हो जाएगी। देखिए यहाँ पर कनेक्टिंग होगी और दोबारा से हमारी जो RDP है वो ओपन हो चुकी है, ठीक है। और फिर से आप यहाँ पर ब्राउजर में जाकर कोई सा भी टास्क इजीली कर सकोगे। अब आप लोगों में से मुझे कोई ये ना कहे यार RDP नहीं बन रही, क्योंकि ये लेटेस्ट मेथड है, हंड्रेड परसेंट वर्किंग है, आपके सामने मैंने लाइव करके दिखाया है। फिर भी कुछ लोग अगर आके नेगेटिव कमेंट करते हैं तो भाई उनका कोई हाल नहीं है, उनका कुछ नहीं किया जा सकता। तो मैं अपने रियल व्यूअर से कहता हूं कि इसको यूज करें, ये आपके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल होगी। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही था। अब वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला है तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें और हाँ कमेंट लाजमी करना है आपने ताकि सबको पता लग सके। एंड दैट्स इट, आज की वीडियो के लिए इतना ही था। मैं मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।